मैं आतकी संगठुनों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूँ कि वे बहुत बड़ी गल्ती कर चुके मैं देश को भरोसा देता हूँ कि हमले के पीशे जो ताकते है इस हमले के पीश जो भी गुनेगार है उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूँ उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूँ और आलोचना करने का उनका पुरा अधिकार भी है लेकिन मेरा सभी साथियों से अनरोध है कि ये वक्त बहुती संवेदंसिल और भावपल है पक्षम है ये भी पक्षम है हम सब राजनीतिक छीटा कसी से दूर रहें इस हमले का देश एक जुठ होकर के मुकाबला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक इस्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए तेहों कि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे है पूरे विश्व में अलग थलग पढ़ चुका हमारा पडोसी देश अगर यह समझता है कि जिस तरह के कृत्ते वो कर रहा है जिस तरह की साजी से रच रहा है उससे भारत में अस्थिर्ता पैदा करने में सपल हो जाएगा तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे वो कभी यह नहीं कर पाएगा और नहां कभी यह होने वाला है इस समय बड़ी आर्थिक बेहाली के दोर से गुजर रहे हमारे पडोसी देश को यह भी लगता है वो ऐसी तबाही मचाकर भारत को बदहाल कर सकता है उसके यह मनसुबे भी कभी पूरे होने वाले नहीं है वक्त ने सिद्ध कर दिया है कि जिस रास्ते पर वो चले है वो तबाही देखते चले है और हमने जो रास्ता अकत्यार किया है वो तरक्की करता चला जा रहा है 130 करोड हिंदुस्तानी ऐसी हर साजिश ऐसे हर हमले का मुझ तोड़ जवाब देगा कई बड़ो देशों ने बहुती सक्त शब्दों में इस आतं की हमले की निंदा की है और भारत के साथ खड़े होने की भारत को समर्थन की भावना जताई है मैं उन सभी देशों का आभारी हूँ और सभी से आवान करता हूँ कि आतंगबाद के खिलाब सभी मानोताबादी शक्तियों को एक हो करके लड़ना ही होगा मानोताबादी शक्तियों ने एक हो करके आतंगबाद को परास्त करना ही होगा आतंग से लड़ने के लिए जब सभी देश एक मात एक स्वर एक दिशा से चलेंगे तो आतंग मात कुछ पल से जादा नहीं टिक सकता